नमस्कार साथियो एक पोर्टेंट न्यूज में दुबई विस रिलेटेड आपको बताऊंगा लेबर लोस रिलेटेड कंपनी में आप जोब कर रहे हैं ठीक है और कंपनी एक तो आपको तंखा नहीं दे रहे हैं उपर से हेकड़ी उपर से कर लेती हैं आपने देखा होगा क कि उल्टा चोर कोटवाल कोटा टेक तो कंपनी तंखा नहीं दे रही है उसमें पहले से प्रोब्लम करी क्रियेट कर रखी है फिर आप उनमें इस्तिपा देते हैं तो कंपनी आपके उपर इल्जाम लगा देती है जी हैं साथ इससे रिलेटेड हम बात करेंगे वीडियो अ प्रग नहीं बढ़ता यह क्युस्तन ही ऐसा ही है आप मालीजी किसी के पास 6 मेने से 8 मेने से साल बर से जोब कर रहे हैं तो वह कंपनी पहली बात तो खुद ही वेकूफ है ठीक है आपको समय पे आपका कोई भी आपका जो मकान वगए उसका बता यातरा बता या फिर आपका सेलरी आपको नहीं मिल रहा है कंपनी में तो आपकी मजबूरी हो जाती है जैसे आप कितने टायम काम करोग भी एक मज़दूर आदमी चे वो लाग रुपे कमाने वाला हो चे बीस जार कमाने वाले हो इपोर्टेन उनके लिए पैसा है वह बीस जार की जुरूरी उसको पड़ता है अब 1 मेना 2 3 4 5 6 मेने तक आप कंपनी में बिना स्ली लिए बराबर काम कर रहे हो आपको लगता है कंपनी तो डूब रही है या पिर यह नाटक कर रहे हैं इनको काम नहीं मिलना इनके पास पैसा नहीं है कंपनी डूबे कि उससे वह क्या करते हैं पिर इस्तिपा देने की सोचते हैं कि पर चलो कंपनी में इस्तिपा देते हैं कंपनी को पता लगता है कि आपने को तो फोकट का मजदूर मिल रहा है फोकट का वरकर मिल रहा है तो हम इस्तिपा सीवकार क्यों करें तो वो मना कर देती है कि हम इस्तिपा नहीं लेंगे आपको जोब करना है उस दोरान मालीजी आप उनकी mail आप पहले hand to hand ओपिस में इस्तिपा देते हैं फिर mail से करते हैं तो mail से मैं हर बार वीडियो में बोलता हूं कोई भी आप अधिकारिक mail, official mail होती है नो उस पे आप mail से mail क पर यह आपका वीजा टिकेट है आपका अक्सवेजेट कोई भी लेबरलों से रिलेटेट आपका क्यों सुनों 100% वह वित्फुरूफ के साथ में evidence माना जाता है कि कंपनी को आपने बात रखी आप mouth to mouth बोलते हैं तो अगला मना कर देता है यह तो आए नहीं हमारी office में यह तो उसने बोला ही नहीं यह तो हमें पता ही नहीं mail से हर चीज तो आप mail से इस्तिपा बेज दे हैं तो company को पता लग जाता है कि बंदा निकलेगा हाथ से तो उससे पहले क्या करता है कि इस्तिपा देने का मतलब होता है कि company को आपका बकाया पैसा चुकाना पड़ेगा तो वो दिमाग लगाते हुए क्या करते हैं उनको एक notice बेजा जाता है बरकास्त का जिया साथ यूँ दुबई लेवर लोग निस सुच्छी के तायत 120 की दारा में एक notice बेज दिया जाता है कि आपको company की तरफ से बरकास्त किया जाता है अब बरकास्त करने का मतलब क्या इंडिया में आपने देखा होगा घूस लेते पकड़े ग लेगा उस दोरान आप क्या करें आपने पहले company में notice दिया इस्तिपा दे दिया कि मैं जोब नहीं करना मेरी शेलरी बगाया मुझे दे दीजिए उसके तुनद बाद company action लेते हैं 120 के तहट आपको पर एक notice बेजा जाता है कि आपको company में आपने हमारी नुकसान किया company आपकी वज़े से बरबाद हो गई आपकी वज़े से लोस में चली गई इस तरी इसलिए आपको बरकास्त किया जाता है उस दोरान आप उस system से बचने के लिए पहली बात दो नुकसान होगे एक तो आपको शेलरी नहीं मिली छे मैंने से दूसरी बात आपके allocation लग गया यानि आप को company की तरब से चोर बनाया गया उस दोरान आप कोन से action लें company के खिलाब में पहली बात तो बता दूंगी company इस तरह का आपको कोई notice बेशती है बरकास्त करने का तो वह बिल्कुल 120-1980 का जो act है उसको बिल्कुल misuse कर रही है वो शिरप आपके उपर दबाव बनाने के लिए आपको बेकूप बनाने की कोशिस करने का मातर उनका एक तरीका है बाकि उस notice की कोई value नहीं रह जाती है उसका करना कुछ नहीं आपको जैसे ही वो notice बरकास्त की का मिल जाता है तो आपको बाकाईदा दुबई labor law में उसकी complain करनी पड़ेगी जियां सात्यों आप सरम मंत्रा इस्तिपा उनको दिया आपके पास mail होगी आपके पास evidence होगा दो evidence होगे उसके बाद में उनकी तरफ से आपको एक जो लेटर बेजा गया है notice बेजा गया बरकास्त का कि आपकी वज़े से हमारी company loss में गई आपको बरकास्त करते हैं वह तिन्नों evidence लेके बाकाईदा आप सर जीत होगी आपको शिल्ली मिलेगी आपका मौजा company को जग मार के देना पड़ेगा आप उनके खिलाब पहले सिकाइद कराएं ताकि उनकी तरफ से फिर company आप अगर लेट कर दोगे सरम अंतराले में उनके खिलाब action लेने से तो वो पहले पहुंचेंगे तो फिर आपकी गे आपको मेरी बात समझ में आगे होगी वीडियो चाल लगे तो लाइक शेयर करें चैनल सब्सक्राइब करें फेस्बूक पेच वाले पेच को फॉलो कर लें ताकि विदेश से related से information आपको मिलती रहे